दोस्तों, Adsense account का एक नया Update आया है। हो सकता है कि आपके पास इसका मेल आ गया हो और अगर आपके पास अभी तक इस Update का मेल नहीं आया है तो बहुत जल्दी आपको मेल आ जाएगा। दोस्तों, जब हम इस मेल को ओपन करते हैं तो इस मेल में सबसे ऊपर लिखा हुआ है important changes upcoming to Adsense. उसके बाद जब हम मेल में आगे देखते हैं तो इसमें ब्लू कलर में लिखा हुआ है डाउनलोड if it required. उसके बाद जब हम मेल में आगे बढ़ते हैं तो लास्ट में ब्लू कलर में लिखा हुआ है यूजिंग दिस फॉर्म, और जब हम यूजिंग दिस फॉर्म पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक फॉर्म ओपन हो जाता है। तो दोस्तों, इस Update ने बहुत सारे लोगों को कंफ्यूज कर दिया है। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि सर Adsense account में क्या चेंजेस हुए हैं, हमें ये फॉर्म क्यों आ रहा है, हमें इस फॉर्म में क्या भरना है। सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आपका इस Update से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रहेगा। बट दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे Channel को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे Channel को subscribe कर लीजिएगा। कोई भी आपका क्वेश्चन हो इंस्टाग्राम आईडी पर आप पूछ सकते हैं और आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट करें, लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों, जब हम इस मेल को ध्यान से पढ़ते हैं तो इस मेल में सबसे ऊपर लिखा हुआ है कि वी अनाउंस अगस्त। इस मेल का अगर मैं आपको मतलब बताऊं तो दोस्तों, अगस्त 2020 में Adsense account में एक नया फीचर ऐड हुआ था। जब हम Adsense account को ओपन करते हैं और लेफ्ट साइड पे तीन डॉट पे हम क्लिक करते हैं तो वहां पर एक ऑप्शन आता है रिपोर्ट का। अब जब हम रिपोर्ट पे क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर एक ऑप्शन आ जाता है ब्लू कलर में बीटा का। अब अगर हम इस बीटा को ऑन कर देते हैं तो वहां पर जो पूरा का पूरा आपका डाटा है वो जीरो दिखाता है। तो ये जो बीटा का फीचर है ये अगस्त महीने में ऐड किया था Youtube ने। अब दोस्तों, अभी तक क्या होता था कि बीटा को ऑन करने से पूरा का पूरा डाटा जीरो हो जाता था, यानी बीटा जो इसका वर्जन है वो सही से काम नहीं कर पा रहा था और आपको आपका सीटीआर क्लिक्स कुछ भी शो नहीं होते थे, जीरो शो होते थे। उसके बाद जब हम इस बीटा को ऑफ करते थे तो वहां पर आपका जो पूरा का पूरा डाटा है वो शो होता था, सीटीआर क्लिक सब कुछ शो होने लगता था। तो अब दोस्तों, Youtube का कहना है कि हम दिसंबर 2020 से पूरा का पूरा जो बीटा वर्जन है उसको अपग्रेड कर देंगे और उसके बाद दिसंबर महीने से आपको वहां पर बीटा को ऑन करने से भी जीरो दिखाई नहीं देगा। यानी जो ये टेस्टिंग मोड पे था, बीटा वर्जन में था, इसकी दिसंबर में टेस्टिंग पूरी हो जाएगी और आपकी जो रिपोर्ट वगैरह है वो सब की सब जो है वो नए वर्जन में आ जाएगी। ठीक है, तो ये इसका मतलब है कि ये जो बीटा का जीरो वाला मैटर है ये दिसंबर में ख़त्म हो जाएगा और दिसंबर में फिर आपको बीटा को ऑफ ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली आपकी डाटा वहां पर दिखाई देने लगेगा, सीटीआर भी, क्लिक्स भी, सब कुछ वहां पर दिखाई देने लगेगा, इंप्रेशन वगैरह। अब दोस्तों सेकंड नंबर पर यहां पर एक चीज आ रही है, डाउनलोड इफ इट रिक्वायर. इसका क्या मतलब है? Youtube का कहना है कि अगर आपका कोई ऐसा इंपॉर्टेंट डाटा है Adsense account में रिपोर्ट वाले सेक्शन में, मेरी बात ध्यान से सुने, रिपोर्ट वाले सेक्शन में अगर आपका कोई इंपॉर्टेंट डाटा है इंप्रेशन सीटीआर से रिलेटेड, तो आप उसको डाउनलोड करके रख सकते हैं, क्योंकि हम जितने रिपोर्ट में आपके डाटा हैं वो दिसंबर महीने में सारे के सारे हटा देंगे रिपोर्ट वाले सेक्शन से। अगली चीज इसमें लिखा हुआ है लास्ट में यूजिंग दिस फॉर्म, इसका क्या मतलब है दोस्तों? Youtube का कहना है कि ये जो Update होने वाला है Adsense account में, अगर आप इसके रिगार्डिंग में हमें फीडबैक देना चाहते हैं कि आपको ये Update कैसा लगा या इस Update में क्या सुधार होने चाहिए, क्या इसमें आपको अच्छा लगा क्या बुरा लगा, तो यूजिंग दिस फॉर्म पे क्लिक करके आप वहां पर जो है हमें अपनी फीडबैक दे सकते हैं। उसके बाद लास्ट में मैं आपको एक और इम्पोर्टेंट चीज़ बता देता हूं कि आपको अपने Adsense account में कुछ भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। इस मेल के आने के बाद आपका जो पेमेंट सेक्शन है, जहां पर आपने अपना नाम लिखा हुआ है, एड्रेस भरा हुआ है, अकाउंट नंबर आपने भरा हुआ है, वो कुछ भी चेंज नहीं होगा, ना ही वो आपका रिमूव करेगा Youtube. आपका सिर्फ रिपोर्ट वाला सेक्शन रिमूव करेगा और उसमें नया डाटा जो है डाल देगा दिसंबर से। तो आपको अपने Adsense account को छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, उसमें आपका नाम, एड्रेस, कुछ भी, अकाउंट नंबर कुछ भी चेंज नहीं होगा, ना ही आपको दोबारा वहां पर फिल करने की ज़रूरत है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप ये Update अच्छे से समझ गए होंगे। अगर अब भी आपको कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट कर देना, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, Channel को subscribe कर देना। मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.